हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे अदानी ग्रुप की और यहाँ पर हेडलाइन को देख सकते हैं कि अदानी ग्रुप को बांग्लादेश से अरबों रुपये मिलने की तैयारी। क्या है पूरा मामला वो हम देखेंगे। बात हो रही है adani power की, आपकी उसके अंदर होल्डिंग हो या ना हो, लेकिन पूरी वीडियो ज़रूर देखें। कल ही हम, हमने इसके ऊपर भी बात की थी। वो जो रिपोर्ट थी एक दो दिन पहले की भले ही थी, लेकिन शायद आपको इसके बारे में पता नहीं होगा कुछ लोगों को, मतलब कि अदानी, गौतम अदानी ने क्या कहा कि जो बांग्लादेश से पैसे बकाया थे, अच्छे खासे पैसे, वो उन्होंने जो है फिर थोड़ा सा सख्त रूप अपनाया, सीधा सीधा उनको पत्र लिख दिया कि पैसे दो, अदरवाइज जो है मतलब कि वो बिजली भी काट सकते हैं या फिर ऐसा कुछ। अब जो है ये नई अपडेट निकल कर आ रही है कि बांग्लादेश की नई अंतरिम सरकार जो है वो अब भारत से जुड़ी कंपनियों की जांच करने की तैयारी कर रही है। मतलब कि वो पैसे जो है आते हैं तो मुझे देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है कि adani power के लिए काफ़ी बेहतर रह सकता है क्योंकि बड़ी रकम है। अब मतलब कि जैसे कि वो एक फॉर एग्जांपल जैसे अदानी एनर्जी सॉल्यूशन की बात करें तो कैसे वो क्यूआईपी की जब रकम आई थी तो एक अच्छा खासा उछाल भी आया था, तो वैसे ही यहाँ पर adani power की तो अगर बात करें तो वो तो पैसे उनका बकाया है, उन्हीं के हक के पैसे हैं, तो वो अगर इनको मिल जाता है तो शॉर्ट टर्म में भी जो है तेज़ी देखने को मिल सकती है और मीडियम टू लॉन्ग टर्म की बात करें तो भी जो है एक कंपनी के लिए अच्छा रह सकता है, एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर पैसे बकाया है तो जितने वो जल्दी मिल जाए वो उतना बेहतर रह सकता है। आगे देखते हैं रिपोर्ट के अंदर कि इसमें अदानी ग्रुप का नाम भी शामिल है। ये जो तैयारी हो रही है, खबर है कि इसके तहत बिजली अनुबंध की समीक्षा की जाएगी। पहले खबर आई थी कि मोहम्मद यूनुस की अंतरिम सरकार जांच के बाद भारत के साथ पिछले समझौतों को भी खत्म कर सकती है। ये पहले किसी जो है खबर थी ऐसी। लेकिन अगस्त की शुरुआत में दंगों के बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री शेख हसीना की सरकार गिर गई और इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक कार्यवाहक सरकार झारखंड बिजली इकाई से बिजली आपूर्ति के लिए 2017 में अदानी समूह के साथ हुए समझौते की भी समीक्षा करेगी। रिपोर्ट के मुताबिक अंतरिम सरकार समझौतों की, समझौते की शर्तों को जानना चाहती है और जानना चाहती है कि इसके लिए दी गई कीमत उचित है या नहीं। अभी वो मतलब कि जांच करेंगे पहले, और इसके ऊपर रिपोर्ट के बाद हम चार्ट के ऊपर भी चर्चा करेंगे। आगे देखते हैं कि अंतरिम सरकार के एक सदस्य ने अखबार से बात करते हुए कहा कि अदानी बिजनेस जैसी भारतीय कंपनियों की जांच चल रही है, किन अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए गए, उनकी शर्तें क्या थी। ऐसी कोई विदेशी कंपनी नहीं हो सकती जो स्थानीय कानूनों का पालन नहीं करती हो। उन्होंने कहा कि ये जांच जारी है, इसे भारतीय कंपनियों पर हमले के रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है, लेकिन नहीं, ये वे यहाँ क्या कर रहे हैं, बांग्लादेश कितना पैसा दे रहा है और क्या ये वास्तव में उचित है या नहीं, उसकी जांच होनी चाहिए। ये सारे सवाल उठेंगे। तो अभी ये जांच चल रही है, आगे देखते हैं, या फिर चलेगी मतलब कि आगे देखते हैं। नवंबर 2017 में अदानी पावर लिमिटेड ने बांग्लादेश पावर डेवलपमेंट बोर्ड के साथ चौदह सौ छियानवे मेगावाट के लिए 25 साल के बिजली खरीद समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसके बाद बांग्लादेश गोड़ा बिजली संयंत्र से उत्पादित बिजली का 100 प्रतिशत खरीदेगा। अखबार ने कहा कि गोड़ा संयंत्र ने अप्रैल जून अप्रैल जून 2023 में बांग्लादेश के बेज लोड का 7 से 10 प्रतिशत आपूर्ति की। और अखबार से बात करते हुए अदानी समूह के प्रवक्ता ने कहा, कहा कि हमारे पीपीए बांग्लादेश सरकार की जांच के बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है। सच्ची साझेदारी की भावना से हम उच्च टैरिफ से के बावजूद उन्हें बिजली की आपूर्ति जारी रखते हैं। हम बांग्लादेशी अधिकारियों के साथ पूर्ण संपर्क में हैं और शीघ्र भुगतान का अनुरोध किया है, क्योंकि इससे हमारे काम पर असर पड़ेगा। रिपोर्ट में फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट का हवाला दिया गया है और जिसमें कहा गया है कि अदानी ने बांग्लादेश की अंतरिम सरकार को 500 मिलियन डॉलर, ये बड़ी रकम है, 500 मिलियन डॉलर से अधिक की फीस देने की चेतावनी दी है। और ये पैसे जितने जल्दी आते हैं उतना अच्छा रह सकता है। सो ये जो है इसकी सो ये इसकी पूरी की पूरी रिपोर्ट है। अब इसके चार्ट के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। पहले अगर देखें, देखिए ये विदेशों में भी जो है बिजनेस अगर फैलता है तो अच्छा तो रह सकता है, लेकिन ये देखिए थोड़ा बहुत रिस्क भी जो है वो हो सकता है। वहाँ के कानून जो होते हैं उसका भी पालन करना पड़ता है, तो वो आसान नहीं होता। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि सब कुछ जो है वो मामला ये ठीक हो सकता है। अब पैसे अगर आ जाते हैं तो अच्छा ही रह सकता है। कहीं ना कहीं कंपनी की फाइनेंशियल जो पोजीशन अगर जो है सुधरती है तो जाहिर सी बात है कि शेयर के अंदर भी तेज़ी की संभावना रह सकती है। अभी क्या हो रहा है, शेयर जो है रेंज बाउंड ट्रेड हो रहा है, वो भी हम बात करेंगे। आज के दिन जो है ये अच्छी तेज़ी भी आई, उसका रीज़न एक ये खबर भी हो सकती है, साथ साथ मार्केट के अंदर भी थोड़ी बहुत तेज़ी आई। अब यहाँ पर जो है आज के दिन क्या हुआ, ये अच्छी तेज़ी आई। ये वैसे ही सिचुएशन बनी थी जब यहाँ पर भी एक ये बाउंस बैक आया था, उसके बाद ये गिरावट आई थी। अब वापस वापस से यहाँ पर गया ये, अब कहाँ तक जा सकता है वो हम देखेंगे। पंद्रह मिनट का चार्ट जरा देखें, उससे पहले थोड़ा सा जूम कर कर ये चार्ट लगाया गया है। तो अभी यहाँ पर जो है लोअर हाई की सिचुएशन तो बनी हुई है। यहाँ पर अगर देखें तो जब तक ये हाई जो कि छः सौ अस्सी रुपये बना था इसको क्रॉस नहीं करता तब तक इसके अंदर स्ट्रेंथ की आने की जो है एक संभावना कम हो सकती है। बस ये हाई अगर क्रॉस कर दे उसके बाद ये 700 और उसके बाद ये साढ़े सात सौ से 800 तक भी जाने की संभावना रह सकती है। तो ये लेवल जो है इसको आप इसको नज़र में रख सकते हैं। इस ट्रेंड लाइन का अगर जो है ब्रेकआउट होता है यहाँ पर हो सकता है इस ये, क्योंकि ये लोअर हाई बना हो यहाँ पर लगातार बनता हो, हुआ नज़र आ रहा है, तो पिछले हाई को अगर ये ब्रेक करे तो अच्छा रह सकता है।
अब यहाँ पर अगर देखें पंद्रह मिनट का चार्ट, आज के दिन क्या हुआ, दोपहर के बाद ये तेज़ी आई, तो ये चीज़ पॉजिटिव तो दिख रही है, लेकिन पहले जो है आज का हाई जो कि छः सौ साठ रुपये के आसपास है, उसके बाद वो छः सौ अस्सी, ये दो लेवल्स पार करना ज़रूरी है, तब और तेज़ी की संभावना रह सकती है, अदरवाइज वापस से थोड़ा सा कंसोलिडेशन स्टार्ट हो सकता है। छः सौ साठ के आसपास क्यों रजिस्टेंस दिख रहा है पहला रजिस्टेंस, क्योंकि वहाँ पर बोलिंजर बैंक का डेली चार्ट के ऊपर बोलिंजर बैंक की मिडल लाइन इस लेवल के आसपास है। पिछली बार भी इसी लाइन के आसपास इसने रजिस्टेंस फेस किया था। अगर ये लाइन क्रॉस हो जाती है फिर ये सात सौ तक जाने की संभावना रह सकती है, क्योंकि इसकी बात की ऊपरी लाइन इसकी वहाँ पर है और इन तीनों ही लाइन्स के अंदर डेली चेंजेस होते रहते हैं। यहाँ पर एक चीज़ अच्छी दिख रही है एमएसीडी को डेली चार्ट के ऊपर एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर होने की तैयारी दिख रही है, लेकिन जैसे कि हमने बात की वो आज का हाई और छः सौ साठ रुपये का लेवल अगर क्रॉस हो जाता है तो यहाँ पर एक एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर, एक अच्छा बुलिश क्रॉसओवर हो सकता है। बाकी छोटा मोटा बुलिश क्रॉसओवर हो तो उसका इंपैक्ट थोड़ा सा कम रह सकता है, लेकिन अच्छा अगर एक पावरफुल बुलिश क्रॉसओवर हो तो अच्छा रह सकता है कहीं ना कहीं। और अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। जैसे कि हमने बात की ये छः सौ अस्सी के आसपास का हाई, इसको अगर क्रॉस कर दे तो अच्छा रह सकता है। पहले तो हम बात करें सपोर्ट और रजिस्टेंस की, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो Adani power के ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम हम एनालिसिस करते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। कई बार मैंने कहा कि यहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है, अगर ये लेवल टूटता है तो छः सौ और पाँच सौ सत्तर तक जा सकता है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और वो होने की संभावना कब लग रही थी, अगर बाजार के अंदर गिरावट आती तो, लेकिन बाजार क्या हुआ वो संभल गया, इस वजह से इसके अंदर भी ये बाउंस बैक आया। अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। पहला सपोर्ट एरिया इसका छह सौ तीस से छह सौ पच्चीस का जोन दिख रहा है, उसके नीचे जैसे कि हमने बात की एक तो छह सौ और उसके नीचे पाँच सौ सत्तर का लेवल। और रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस छह सौ साठ, उसके बाद छः सौ पिचासी, अस्सी से पिचासी के आसपास, और मेजर रजिस्टेंस एरिया सात सौ रुपये के आसपास का जोन दिख रहा है। पिछली बार इसने काफ़ी बार ये सात सौ से लेकर सात सौ पाँच के आसपास रजिस्टेंस फेस करने की कोशिश की। बस ये लेवल अगर पार, ये जो है नज़दीकी रजिस्टेंस दिख रहे हैं, ये सात सौ रुपये पार होता है, फिर ये सात सौ पचास से आठ सौ रुपये तक जाने की संभावना रह सकती है। और अगर आठ सौ को पार करता है तब ये हज़ार रुपये तक भी जा सकता है, ऐसा लग रहा है, लेकिन वहाँ जाने तक वक्त लग सकता है। मीडियम टू लॉन्ग टर्म की बात करें तो एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन ये शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रह सकती है। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर नज़र बना के रख सकते हैं। सो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो अगेन रिक्वेस्ट यू के लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। कल वापस से इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। कल की क्लोजिंग कहाँ पर होती है वो भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। कल वीकली हफ्ते का आखिरी दिन है, इस वजह से। सो आज का वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.